आप सभी का चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज के video se aap seekhenge कि आपने कैसे सही वर्ब या वर्ब फॉर्म या हेल्पिंग वर्ब का चुनाव करना है। इस प्रकार के फिल इन द ब्लैंक्स हर क्लास के एग्जामिनेशन में English grammar चेक करने के लिए किसी भी तरह से पूछे जाते हैं। साथ ही competitive examinations के लिए भी ये प्रैक्टिस बहुत यूज़फुल है। सही जवाब को अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है ताकि आप इस प्रकार के क्वेश्चंस को सेकंड में हल कर सकें। साथ ही आंसर की भी video के अंत में प्रोवाइड की गई है। I did not like the movie as the movie dot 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 very slow. इस वाक्य का ये अर्थ निकल रहा है कि मुझे मूवी पसंद नहीं आई क्योंकि movie slow dot dot dot. चूँकि बिगनिंग सिंपल पास्ट टेंस के नेगेटिव सेंटेंस की है, इसलिए इसका नेक्स्ट पार्ट भी पास्ट टेंस में होगा। इसलिए पास्ट में सिंगुलर सब्जेक्ट यानी मूवी के लिए वॉज का यूज़ होगा, इसलिए ऑप्शन सी यानी वॉज सही उत्तर है। Rajiv and Raju have dot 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 with each other. Options हैं फॉट, फाइट, फाइटिंग। सेंटेंस का अर्थ ये निकल रहा है कि राजीव और राजू ने आपस में लड़ाई की है। ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का सेंटेंस है क्योंकि इसमें हैव के बाद वर्ब का यूज़ हुआ है। लड़ने की English होती है फाइट और फाइट की वी थ्री होती है फॉट, इसलिए ए ऑप्शन यानी फॉट सही आंसर होगा। Who dot responsible for this mishap, और इसके ऑप्शंस हैं हैज़, वर और वॉज। इस सेंटेंस का मोटा-मोटा ये अर्थ निकल रहा है कि इस हादसे का कौन जिम्मेदार। हैज़ ऑप्शन गलत है क्योंकि यहाँ मेन वर्ब मिसिंग है। वर का यूज़ प्लूरल सब्जेक्ट के साथ पास्ट टेंस में होता है। अब बची हुई ऑप्शन वॉज सही आंसर होगी क्योंकि सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ वॉज का यूज़ होता है, तो इसका सही जवाब होगा option C. I have dot a lot on this issue. Options हैं स्पीक, स्पोक, स्पोकन। मैंने इस मुद्दे पर काफ़ी बोला है, ऐसा कुछ मीनिंग इसमें निकल कर आ रहा है। चूँकि I have के बाद वर्ब के ऑप्शंस हैं, इसलिए यह टेंस प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है। बोलने यानी स्पीक की थर्ड फॉर्म स्पोकन होती है, इसलिए सी ऑप्शन यानी स्पोकन इसका सही जवाब होगा। She dot on leave since October 2020। Options हैं हैव बीन, वॉज और हैज़ बीन।
वह अक्टूबर 2020 से छुट्टी पर है, ये इसका अर्थ निकल रहा है। चूँकि वह फिक्स पीरियड से लगातार छुट्टी पर है, इसलिए यहाँ प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस का यूज़ होगा। इसलिए इस टेंस में सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ हैज़ बीन का यूज़ होना चाहिए, इसलिए ऑप्शन सी यानी हैज़ बीन इसका सही उत्तर है। It dot not occur to me that she was deaf. Options हैं डज, डू, डिड। इस वाक्य का मोटा मोटा अर्थ ये निकल रहा है कि ये बात मेरे दिमाग में नहीं आई कि वह बहरी थी। अकर टू का अर्थ होता है बात का दिमाग में स्ट्राइक करना। चूँकि सेंटेंस का बात का पार्ट पास्ट टेंस में है तो इसका बिगनिंग का पार्ट भी पास्ट में होना चाहिए, इसलिए यहाँ डिड का यूज़ अप्रोप्रिएट है। वैसे भी डिड के बाद वी वन का यूज़ होता है। She will go there if you dot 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 her. Options हैं इनवाइट्स, इनवाइटेड और इनवाइट। ये कंडीशनल सेंटेंस है। इस प्रकार के कंडीशनल सेंटेंस में सेंटेंस का एक पार्ट फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस में होता है, जबकि इसका दूसरा भाग प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में होता है। इसका अर्थ ये निकलता है कि वह वहाँ जाएगी यदि आप उसे बुलाते हो तो। यू के बाद वर्ब में इस टेंस में एस या एस नहीं लगता है, इसलिए इनवाइट यानी ऑप्शन सी इसका सही उत्तर होगा। She was dot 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 to leave but she did not leave. Options हैं टोल्ड, टेल, टेलिंग। उसे जाने को कहा गया लेकिन वह नहीं गई। कुछ ऐसा अर्थ निकलकर आ रहा है। सेंटेंस का पहला पार्ट सिंपल पास्ट में है, परंतु पैसिव वॉइस में। पैसिव वॉइस में हमेशा वी थ्री का यूज़ होता है। टेल वर्ब की वी थ्री होती है टोल्ड, इसलिए ऑप्शन ए सही जवाब होगा। I said something which dot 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 not liked by her. Option है इज, वर, वॉज। मैंने कुछ कहा जो उसके द्वारा पसंद नहीं किया गया। इसका ऐसा कुछ मीनिंग निकल रहा है। सेंटेंस की बिगनिंग सिंपल पास्ट टेंस में है, आगे का पार्ट भी सिंपल पास्ट टेंस में है, लेकिन पैसिव वॉइस में। पहचान के लिए यहाँ बाय का यूज़ किया गया है। सिंगुलर सब्जेक्ट के लिए यहाँ पास्ट में वॉज का यूज़ होगा, इसलिए ऑप्शन सी सही जवाब है। I dot to bring certificates and felt embarrassed. Options हैं फॉरगॉट, फॉरगेट, फॉरगॉटन।
मैं सर्टिफिकेट्स लाना भूल डॉट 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 और शर्मिंदा होना महसूस किया, ऐसा कुछ अर्थ निकल कर आ रहा है। एम्बैरेस्ड यानी शर्मिंदा। चूँकि यहाँ फेल्ट यानी सिंपल पास्ट या वी टू का यूज़ हुआ है तो लाजमी है कि फर्स्ट पार्ट के सेंटेंस में भी वी टू का यूज़ होना चाहिए। इसलिए भूलने की अंग्रेज़ी यानी फॉरगेट का वी टू यूज़ होगा, जो कि है फॉरगॉट। इसलिए ऑप्शन ए सही उत्तर होगा। They are being dot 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 by the government. Options हैं हेल्प्स, हेल्प्ड, हेल्पिंग। ये प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस का सेंटेंस है परंतु पैसिव वॉइस में, क्योंकि यहाँ बीइंग B E I N G का यूज़ हो रहा है। दूसरा, इसमें बाय का यूज़ भी किया गया है। मदद करने को हेल्प कहते हैं और हेल्प की वी थ्री होती है हेल्प्ड, तो अर्थ हो जाएगा उनकी सरकार द्वारा मदद की जा रही है, इसलिए ऑप्शन बी सही जवाब होगा। She dot loved by everyone. Options हैं हैज़, हैव और इज़। पहली ऑप्शन हैज़ गलत है क्योंकि इसमें बाय का यूज़ हुआ है, शी के साथ हैव का यूज़ नहीं होता है, इसलिए ऑप्शन बी भी गलत है। अब बची ऑप्शन सी सही जवाब होगा। ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का सेंटेंस है परंतु पैसिव वॉइस में इसका अर्थ होगा उसे सब पसंद करते हैं या फिर उसे सबके द्वारा पसंद किया जाता है। It will dot only a few seconds. Options हैं टेक, टुक, टेकन। केवल कुछ सेकंड्स लगेंगे, ऐसा कुछ मीनिंग निकल कर आ रहा है। फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस में वी वन का यूज़ होता है और यहाँ वी वन है टेक, तो ऑप्शन ए यानी टेक ही सही जवाब होगा। It dot me a lot to see them asking for alms. Options हैं डिस्टर्ब्ड, डिस्टर्ब्स, डिस्टर्ब। उनको भीख मांगते हुए देखना मुझे परेशान करता है, इसका ये अर्थ निकल कर आ रहा है। आर्म्स यानी भीख। ये भी प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का सेंटेंस है। इट के बाद इस टेंस में वर्ब के साथ एस या ई एस लगता है, तो डिस्टर्ब्स यानी ऑप्शन बी इसका सही उत्तर होगा। They were dot entry for being late. Options हैं डिनाई, डिनाइज, डिनाइड। उन्हें लेट होने के लिए या लेट होने के कारण एंट्री नहीं दी गई, इसका कुछ ऐसा अर्थ निकल रहा है। ये सिंपल पास्ट टेंस का नेगेटिव सेंटेंस है, लेकिन पैसिव वॉइस में यहाँ वी थ्री का यूज़ होगा। मना करना यानी डिनाई और इसकी वी थ्री होगी डिनाइड, इसलिए ऑप्शन सी इसका सही उत्तर होगा।
I dot the clothes on fire. Options हैं सेट, सेटिंग, सेटेड। मैं कपड़ों को जलाता हूँ या मैंने कपड़ों को जला दिया, इसका यही कुछ मीनिंग निकलेगा। सेट वर्ब की तीनों verb forms सेम होती हैं। वैसे सेटेड कोई वर्ड नहीं होता है, इसलिए चाहे टेंस प्रेजेंट हो या पास्ट, ऑप्शन ए यानी सेट ही सही उत्तर होगा। That's all for this video. आशा है कि आपके काफ़ी डाउट्स आज दूर हो गए होंगे और आप ग्रामर पोर्शन को कॉन्फिडेंटली सॉल्व कर पाएंगे। इसी तरह चैनल से जुड़े रहिए और अपनी English इंप्रूव करते रहिए। Bye friends.